वेलकम स्टूडेंट्स, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel study skill success पर। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो जो है वो रिगार्डिंग टू correction होने वाली है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स के कुछ डाउट्स थे जिनको लेकर मेरे पास पर्सनली और वीडियोस पर भी कमेंट मुझे देखने को मिल रहे थे। वो कन्फ्यूजन जो है मैं आप सबका इस वीडियो के माध्यम से दूर करने वाला हूँ। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है ये वीडियो, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, कन्फ्यूजन स्टूडेंट्स के ये थे कि सर हमारे पास correction के रिगार्डिंग कि correction करना है या फिर नहीं करना है, उसके रिगार्डिंग कोई भी mail या फिर message Nta की तरफ से ऑफिशियल रूप से नहीं आया है। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि आप mail या फिर मैसेजेस का वेट नहीं कर सकते। आप सभी को पता है कि correction विंडो ओपन हो चुकी है, ठीक है। आप सभी को पता है कि आपकी जो नीट के लिए correction विंडो है वो ओपन हो चुकी है, तो क्यों ना आप correction विंडो पे जाके अपना एप्लीकेशन फॉर्म चेक ही कर लें एक बार कि हमने जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा है उसको दोबारा से चेक कर लें कि कहाँ पर गलती हो सकती है, कहाँ पर नहीं। चेक करने में तो आपका कुछ भी नहीं मतलब लगता है, ठीक है। 20 से 25 मिनट आपके वेस्ट होंगे, लेकिन वो वेस्ट ही आपके लिए ही होंगे, ताकि आपको फ्यूचर में इससे रिगार्डिंग कोई भी जो है प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो फ्रेंड्स, मेरा सजेशन आप सभी स्टूडेंट्स को ये है कि correction विंडो ओपन हो चुकी है तो आप Nta की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं, correction लिंक पर जाएं, उसके बाद अपना, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालें और वहाँ पे लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद आपका पूरा का पूरा जो एप्लीकेशन फॉर्म आपने भरा था वो आपके सामने खुल जाएगा। वहाँ से एक एक कॉलम को चेक करते जाएं। नीचे जिस प्रकार से आप जाते जाएंगे उस प्रकार से ही आप एक एक कॉलम को name, date of birth, father name, mother name और आपकी स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी तो कुछ भी भर सकते हैं आप, एड्रेस वगैरह, पेपर में, पेपर मोड, ये सब आप चेक करते जाएं। इसके बाद चेक करते करते आप फिर पहुंचेंगे फ़ोटो और आईडी वगैरह उस पर, तो वो भी आप चेक कर लें कि आपने जो फ़ोटो डाली है उसमें नीचे सिग्नेचर, सॉरी नेम और जो डेट है वो लिखी हुई है या फिर नहीं, वो सब चेक कर लें। वो सब चेक करने के बाद जब आप पूरे सेटिस्फाई हो कि हम, हाँ मेरा फॉर्म जो है वो बिल्कुल सही है, तो आप एक बार फिर से प्रीव्यू करके और उसको सबमिट कर सकते हैं। एक बार अगर आपने सबमिट कर दिया तो दोबारा उसमें आप correction नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सो, बैठकर सोचने से बेटर है कि आप वहाँ पे जाएं और correction करें। अब आप ये सोच के बैठेंगे कि हमें Nta का mail आएगा ऑफिशियल रूप से, जो Nta के हमारे जो डायरेक्टर हैं वो हमें बोलेंगे कि भाई आपके फॉर्म में करेक्शंस करने वाली है, आप correction कीजिए जाके जल्दी से जल्दी, तो उसकी वेट हम नहीं कर सकते। हम इतने समझदार हैं कि हम अपनी करेक्शंस, हम अपनी गलतियों को खुद सुधार सकते हैं, तो क्यों दूसरे पर डिपेंड रहें।
कि कोई हमें आके बताए कि आपके फॉर्म में ये गलती है तो आप जाके correction कीजिए। तो ऐसा नहीं करना है। आपको लगता है कि आपके फॉर्म में correction करने की ज़रूरत है तो आप डेफिनेटली जाके correction कीजिए। अगर आपको नहीं लगता कि मुझे कुछ भी correction की ज़रूरत नहीं है, मैंने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट किया है वो बिल्कुल ही सही है, तो भी आप एक बार जाकर वहाँ पे चेक कीजिए कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो सही है या फिर नहीं है। एक बार चेक करने में आपका कुछ भी नहीं लगता है, तो एक बार आप वहाँ पे चेक जाके चेक ज़रूर करिएगा। तो ये एक इम्पोर्टेंट अपडेट था। कुछ स्टूडेंट्स के कन्फ्यूजन्स थे, मैंने बहुत से स्टूडेंट्स के रिप्लाई भी किए हैं, लेकिन जितने रिप्लाई कर रहा हूँ उससे ज़्यादा स्टूडेंट्स के कमेंट्स जो है वो आए जा रहे हैं। तो उसके लिए मैंने सोचा कि एक सेपरेट वीडियो बना के आप सभी को इन्फॉर्म कर दिया जाए। तो मैं आपको एक बार फिर से बोलना चाहता हूँ कि आप Nta की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाए और correction विंडो जो ओपन हुई है उसका ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट लें। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही आज का इन्फॉर्मेशन थी आप सभी नीट एस्पिरेंट्स के लिए। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अन्य स्टूडेंट्स के भी जो डाउट है वो भी क्लियर हो सकें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए good luck and have a nice day.